गईज आज की डेट में दुनिया की सबसे बड़ी कमपनी जो है वो है Apple and Apple बहुत सारे प्रोड़क्स बीचता है उनका मेरे लिए सबसे ज़्यादा यूसुल प्रोड़क्स अगर कोई है तो वो है Macs जो उनके कम्प्यूटर साते है यह जो Macbook है पिछले almost 6-7 सालों से 2016 से मेरे जिंदेगी का एक essential पार्ट रहा है इसके उपर ही मैंने almost अपने चैनल की आधि से जादी almost two third videos जो है वो मैंने इसी Macbook के उपर edit की है यह है 2015 Macbook Pro यह थोड़ा सा पुराना हो गया था तो मैंने ले लिया है M2 Macbook Air है जालोग देखते हैं कैसा product है भाई मैंने बात सारी बाते जानी है इस product के बार में सब कुछ बताने वाला ओ अब स्वोड़ा आपको तो ही जादा लोग यही खरीतेंगे और इसकी ही टेस्टिंग करनी बनती है लेट्स ओपन दिस गाइस लोली स्लोली बहार आता है भाई ओके यह रहा हमारा प्रेशस मैक बुक एर तो जब से परले हम स्कॉर है भाई यहां पर हमको यह ब्रेड़ केबल देखने को मिलती है यह ताइप C से एंड यहां पर यह है लाइटनिंग का पोड उसके नीचे एम पर एक पाउच देखने का मिलता है जिसमें आइधिंग बहुत सारे कागजाद होंगे पर स्टिकर श्पेस ग्रे कलर में मैं यह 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 ताइप सी वाला 30 वर्ट पीडी चारजर देखने को में लाइटा अपल का अपल का कुछ का हूचा वाइट यह यह है जल्वा असली माल तो है यह भाई तो है पहु यह ते प्रिटी अमाइजिंग अच्छुरी एक उल्ग उलिख एक अगले से अगाँ यहां पर चालू हो यह मर्को अच्छा लगता है, नि फुर्स टाइम जब चालो करो ना, डाइरुक्ता है, मंगज मारी निर्दारा, ऑँच, यह देखो वाहियादगी तेहाँ यहाँ यहाँ, जलभाई ना भाई, एपल लोगो, इसलिझ जलभाई, इसलिफेरेंस तेर्स यहाँ अगर, ऐसलिच पूरा स्ट्रीट डिजाइन है उपर से लेके नीचे तक के इस बार बैसल काफी कम किया है और पूरे राउंड है इधर इधर पर और ब्लस ये नॉच के वज़े से थोड़ा सा बैसल कम लग रहा है शे दिन हो गया मेरे कान बॉक्स करके और शे दिन से मैं इस MacBook Air M2 की टेस्टिंग ही कर रहा हूं सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस के बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की तो डिजाइन इस बार इन लोग ने चेंज कर दिया मतला पहले कासा होता जो MacBook Air पिछे से तो वह पतला फिल का एप करते हैं पूरा एकडम यूनिफॉर्म बॉड़ी है जैसे आप लोग यहां पर देख रहे हो कुछ इस तरह का डिजाइन है चारो तरफ से यूनिफॉर्म है जो नया MacBook Pro आया है 14 इंच 16 इंच वाला वह टाइप का डिजाइन यहां पर है same to same काफी जबर्दस डिजाइन है पूरा Aluminium में है एंड बिल्ड क्वालिटी काफी जादा सॉलिड है आपको ऐसा कहीं से बिल्ड क्वालिटी के मामले में लेकिन बहुत जादा लाइट वेट है सिरिफ 11.3 mm की थिकनेस है एंड वेट जो है इसका 1.24 ग्राम है वेट तो बहुत जब बहुत जादा से बिल्ड क्वालिटी में लेकिन ना के बराबर ही मोड़ रहा है लेकिन अधर कोई विंडो लेक्टॉप उठालो उनसे तो माइल्स बेटर है देर इस नो डाउट इन बहुत जादा तगड़ा बहुत जादा सॉलिड क्वालिटी है यहां पर पूरा Aluminium है यह थोड़ा सा सॉफटर साइड में आता तो अगर आपका थोड़ा इधर उतर हाथ लेगा तो स्क्राइच आने के चांसे थे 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 हलकासा माइनर सा देखो स्क्राइच अकर आपको दिख रहा हो तो इसकी बात बाई थोड़ा सवाल के यूज करो प्लस इसके अंदर यह एक हाथ से खोल जाता है लेकिन इतना कम वेट होने कैसे क्या होता नो जब मैं खोलता हूं तो थोड़ा सा देखो पीछे हटता है तो यह चीज है तो मैंने बिजनस पॉपोस के लिए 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 तो 6,000 रुपे में लिए को HDFC का डिसकॉन मिला प्लस GST का बिड सेट अची है और काफी कमफरेबल कीबड यह जो ट्रैक पैड है यह नॉर्मल ट्रैक पैड नहीं है यह फोर्स ट्रैक पैड है मतलब जब ऐसा आप तच करो काना तो इसके निए वाइबरेशन होती है जिसके बशी से आपको फील होता है कि बटन दब रहा है और भी डबल बार वन क्लिक पकड़ कर रखो दुबारा डबल क्लिक मतलब वह फोर्स तुमको थोड़ा जाधा ताकत लगानी बढ़ती है वो चीज़ है तो काफी जबबर दस ट्रैक पैड है और इसकी अक्यूरेसी वगेरा भाई there is no doubt पूरे इंडस्ट्री में लैप टॉप के इंडस्ट्र तो इससेड में मको मैकसेफ 3.0 का पोट देखने है और दो योजबी टाइप सी पोट है यह जो टाइप सी पोट है यह तरंडर बोल 3 है और योजबी 4 भी बोल सकते है आप 40 गीगाबिट की बैंडविध के साथ में आता है बहुत ज़ादा तगड़े पोट साही है लेकिन और बहुत ज़ादा इरिटेटीं है वो चीज़ यह दो पोट के वज़े से मैंने आज तक मैकबूक ने लिया भाई वो डॉंगल लाइफ मुझे जीन ही नहीं थी एक पोट एक्ष्रा मुक को मिला है जो है यह जो पहले मेरे मेरे मैकबूक में अवेलेबल था जैसे आप ल लगा हुए है तके इसको नजल ना लगे बहुत जाए बूट जाती तर नजल आ जाती समझेरो न आप लोग चांद में भी डाग होता तो यह पर दाग होना ज़रूरी था एपल लगा चलो एक टीका लगा देते है बाई एपल भी इंडिया से सीख रहा है अभी आप इंड 1.6-inch IPS display है 2560 x 1664 resolution है 224 PPI इसका 10-bit display है 500 nits की brightness है काफी लाज जवाब display है भाई no doubt in that लेकिन जो notch है जब मैंने first time लिया मेरे को लिटरली इसको देख के चिड़ा रहे थी एक दिन यूश किया दूसरे दिन यूश किया तिसरे दिन यूश किया कमेंट में आ रहा है मतलब मैं इस चीज़ के लिए से पता ही नी चलता कि भाई noach हमको कुछ फरक पड़े मतलब एकदम आप भूल जाओगे ऐसा समझ लो बाकि apple का जो यह display है इसको apple liquid retina display बोलता है भाई जो भी display है बहुत जबरदसत है P3 का पूरा color gamut support है मतलब इससे जादा accurate display भी आपको नहीं मिलने आप ऐसा इतने accuracy वाला काली monitor लेनी जाओगे भले ही 14 इंच का monitor लेनी जाओगे यह resolution यह accuracy कम से कम 25 से 30,000 पर खर्चा करना पड़ेगा easily उससे कम में तो ऐसे quality का display नहीं मिलेगा भाई देखो HDR का playback है पोर के HDR एकदम जबर्दस तरीके support करता है viewing angles देख लो भाई अरे मतलब भाई MacBook का display है तो इसमें आपको कोई डाउट होना नीचे है बहुत तगडी quality का display है भाई काफी हद तक light का reflection यह cut कर पा रहा है इन लोग ने पता निकोंसी coating किये लेकिन बहुत ही जादा वहियाद भी है जैसे मैंने बन किया अब इदर देखो फूरा आप लोग तो देख रहे हो यह सब fingerprints है बहुत irritating हो जाता है मतलब इसको clean करना एक सरदरत का काम है जैसे आप लोग देख पा रहे हो इतना ज्यादा fingerprint आता है जरा भी hard touch होता तो fingerprint लग जाता है और इसको clean करना बहुत बहुत बड़ा सरदरत का काम है और यह coating जो है Apple के MacBook के उपर यह coating नि पिछले बार जो MacBook Air था उसमें यहां पर साइड मा पत्ती दी थी थी speakers की यहां पर वो पत्ती काया बहुत इन लोग ने इस बार speaker देखो को चुपा के दिया अगर आपको दिखा ही देखो यह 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 खाचे में चुपा यह ले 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 तो इस चीज के वैसे speaker की quality definitely downgraded लग ल के इसमें कुछ को चीज़े जादा बेटर है अपल खुद बोल रहा है quatt speaker है पुराने वाले से जादा बेटर लेकर में को सुनने में जादा बेटर हो पुराना ला ला लगता था इवन मेरा जो यह iPad Pro है M1 वाला इसके speakers इस से जादा बेटर है अब आप खुद अपने धिम बाहुल बनाते है इन लोग लेकिन से कुछ हाइंड स्पीकर्स ही अगर आपके आपके अरपोड वगरा है तो उसमें सॉर्टर रहता है फिर वह special audio सुन से आप लोग बाकि बात next quality के microphone है प्लस जो यह सामने बड़ी सी नौच देख रहे हो इसके अंदर इन लोग ने 1080p webcam डा कुछ इस तरह का quality आता है अभी देखो मैं पिछे कर light दिखाऊ तो आपको एक idea लगेगा कि light को किस तरह से manage करता है काफी काफी हाथ तक काफी अच्छ से manage कर पा रहा है no doubt in that and अवाज भी से record हो तो आपको एक idea लगेगा microphone का लेकिन भाई iPhone का जो selfie camera है वो level नहीं match कर पाते है अभी हम सबसे important चीज के बारे में बात करते हैं जो है इसका performance इसके अंदर हमको Apple की खुद की chipset देखने को मिलती है जिसका नाम है M2 यह M1 का upgrade है Apple बोलता है 18% 20% upgrade है भाई I'm a video creator तो आपको पता यह मेरा main काम क्या है video edit करना और photo editing में कोई issue नहीं आया भाई एकदम रप रप photo editing करता है मेरा reference बता दू मैं अभी तक के editing M1 Mac mini में करता था base variant 8GB RAM वाला यह भी base variant 8GB and 256GB storage वाला इसकी भी एक कहानी हो यह मैं बताता हूं आपको तो इसके अंदर में को photo editing में कोई issue नहीं आया एवन video editing भी बहुत जबर्दस तरीके से होती है जैसे मैंने आपको दिखा footage है 10 bit 422 और जो bit rate है वो almost 150 Mbps का तो बहुत ज्यादा high-end file है MacBook Air M2 के लिए देखो मैं play कर रहा हूं इतने दिरबाद जाके play हो रहा है काफी जादा मतलब उसकी हालत खराब हो जा रही यह वाले footage में जब मैं 8 bit की footage करता हूं तो काम चल जाता है कोई जादा प्रॉबलम होता नहीं यह मैंने इसको external monitor से connect करके रहा है background जो rendering होती है वह rendering complete होने के बाद देखो क्या मस्त चलता है इवन जो scrubbing performance है वह भी काफी improve जाता तो इदर जो background rendering होती है वह हो जाए न तो इवन जो 10 bit की 4K footage है भाई A74 से लीवी उसको भी चला लेता है बहुत प्यार से भाई यह वाला बाई तेवे 3 layer वाली footage है देखो यह 1080p में है यह 4K 30 है यह भी 4K 30 है लेकिन यह जो footage है यह वाली fanless computer ऐसी footage को भी चलानी की capability रखता है तो सोच दो कितना अबावर होगा अभी हम लोग है इसका M1 का rendering test करके देखते है अभी यह जो footage है यह 11 minute की footage है triple layered 4K footage है तो आप लोग देखो तीन लेयर है आपर यह 1080p में है यह दोनो 4K में है तो इस तरह की कुछ अधे timeline है 11 minute की पूरी प्रोजेक्ट है तो काफी सारे एफेक्ट काफी सारे वीडियो इफेक्ट है लेट सी इसको बाइदवे सारा जो रेंडरिंग फिनिश हो गया तो आप लोग बैक्रांड की पूरी रेंडरिंग फिनिश हो गई है उसके बाद आप हम लोग M1 Mac Mini में करके पहले रेंडर करके देखते हैं फिर के आद हम सेम चीज़ देखेंगे तो फाइनल फाइल जो है वह 6.43 जीबी की बन रही है यहां से स्टार्ट करते हैं यहां से भी स्टार्ट कर देता है मैंने टाइमर भी लगा दिया है सो गई जस्ट फिनिश हुआ एंड ट्वेंटी फोर मिनिट के अंदर कम्प्लिटली रेंडर हो चुका है यहां आपको ऊपर एक भी डॉट्स नहीं देख रहे होंगे तो यह सारी चीज़े क्लियर है लेट सी जहां पर भी वही हम सेम रेंडर करके देखेंगे 6.43 जीबी की फाइनल फाइल है सेम एज एम लगता है एंड सेम जेके पर हम स्टोर करेंगे अब लेट्स देखो लास्ट रेंटी फूर मिन थर्टी सेवन सेकंड लगा था अभी रिसेट करते हैं एंड सेफ स्टाट पर यह फैन लेस है सो यह चीज़ भी है प्लस अभी देखो यहां पर बैटरी फूल है तो कनेक्ट अनी की तरौत भी नहीं लग रही है यह सेम चीज मैंने नोटिस करी मैंने वीडियो रेंडर करके देखा मैंने अल्मुष्ट वीडियो और एडिट करके देखा इवन टाइम लाइन में भी थोड़ा सा ज्यादा स्लो यह वाला मशीन फील होता है कंपेर टू M1 मैक मेनी क्योंकि M1 मैक मेनी में प्रॉपर हमको क प्रॉपर एक मिनिट एक्स्ट्रा लगा है इसको रेंडर होने में सो विदाउट फैन की मशीन होने के साथ में सिर्फ एक मिनिट एक्स्ट्रा लगा लेकिन यह M2 है next generation थो थोड़ा था और अप्रेड होना चाहता लेकिन फैन नहीं है उसके हिसाब से भी काफी ज्यादा को पूरी रेंडर होने के बावचुती बैटरी लाइफ देखो कितनी कम ड्रॉपी तो मतलब बैटरी लाइफ तो बहुत ही ज्यादा किलर है एंड यह मैं विदाउट चार्जिंग लगा कर लगाना है तो मतलब परफॉर्मेंस आप देख लो यह बेस वे रेंट है 8GB दैम और 256GB internal storage वाला उसके हिसाब से भी देखो क्या तगड़ा परफॉर्मेंस अब आई मतलब एक थीन लाइट पोर्टेबल मशीन के हिसाब से यह जो परफॉर्मेंस से बहुत ही ज्यादा क्रीजी है कर दिखो एक वीडियो की रेंडरिंग चल रही है 38 डिगरी से उपर देंगे लेकी काफी हीट हो गया है लेको 42 degrees Celsius है आपको continuous काम करना है और heavy काम करना है तो Mac Mini वगएरा जादा सेनस बनाता है यह बिना वाला जो काम करने के लिए है वो बिना फैन माला ही करेगा इतना समय लो बाई overall बता हूं तो मेरे को काफी अच्छा performance लगा भाई में कमी feel नहीं हुई एक fanless laptop होनी के हिसाब से क्योंकि यह portable machine है मतलब इसको आप कहीं पे भी लेकर सेम editing कर सकता है मेरा M1 Mac में है भाई बहुत जाधा powerful है लेकिन यह fanless है उसके साब से मैं बोल सकता हूं कि ठीक ऐसा कुछ कमी नहीं है लेकिन वह fan वाला design M1 Mac Mini वह जाता फास्ट है M1 है उसके बावजूद भी और उसका एक reason हो यह भी हो सकता है कि SSD इसके अंदर हमको single NAND flash देखने को मिलता है जो पहले डबल हुआ करता था NAND flash का मतलब जो SSD storage का जो चीप होता है तो दो चीप को एक साथ combine कर देते थे जिस चीज कर जो उसकी speed होती है SSD की वह double हो जाती थी भाई लग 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 3,000 Mbps की speed हमको M1 वाले chipset में मिलता था 256 GB storage में यहां पर वह सेम SSD 256 GB वाली है वह single NAND chip में है जिस चीज की वज़े से हमको 1500 Mbps की speed मलती है मतलब सीधा आधा तो भाई डाउन ग्रेड तो है फॉर शॉर और वह चीज आपको हर जगे feel होती है जब आप final capture अगेरा चला तो जो speed है वह थोड़ा सा slow होता है अभी यह फिलाल 8 bit में record करो इसके पहले मैंने 10 bit में record करके एक वीडियो दाल के देखा भाई उसका जो यह footage इसके डाला ना तो इसकी फट के हाथ में आ गई सत्तर हजार रुपेगा है अरे मैं बेवकूफी रहूंगा ना गर एक लाग एक सत्तर हजार रुपे डालूँगा उसके बदले में सिर्फ 20-25 रुपे एक्ष्रा डाल के मैं यह वाला यह लेलू ना 14 इंच वाला उसके अंदर में को मुच बैटर डिसले 120 अच मिनिया डिल या फिर ज्यादा होर्स पावर चाहिए जो मैक बूक प्रो 14 इंच है उसकी तरफ जाओ वह ज्यादा बेटर डिल है यह बेस वेरेंट ही मैं सजेश्ट कर सकता हूं वह ऐसे लोग को जिसका काम बहुत ज्यादा इंटेंसिव नहीं है अगर आप 1080p video editing अगरा करते हो भाई को 1080p video editing में कोई भी इसके आसपास नहीं बटकने वाला यह प्राइज में यह बोल सकता है काफी जबर्दस काफी पावरफुल है लेकिन 4K में multiple 4K streams में आप एडिट करोगे तो थोड़ा यह श्ट्रगल करता है even compared to M1 जो मेरा मैक में नहीं है उससे लेकिन जब कोटिबलिटी की बात आती तो भाई यह काफी ज़्यादा portable है यह चीशत में definitely बोलूगा पकि software के बात करो तो यहां पर Mac OS Monterey देखने को मिल जाता है और काफी जबर्दस काफी powerful software है भाई क्योंकि software hardware सारी चीज़े अपल खुद बना रहा तो इनका जो overall cohesiveness है काफी जबर्दस सजिस बाकी बात करो बैटरी की तो I am really really impressed वाई एक यह एक लैप टीक है उसके हिसाब से मैं अभी देखो यहां पर बैटरी है almost 23% तो बहुत ही जादा क्रीजी चीज है मतलब सोचो तीन वीडियो रेंडर करना बहुत मतलब पावर तो है एक पावर तो है एक जासा पाई लेकर ल जिसके वज़े से ना भाई इसकी बेटर लाइफ बहुत तगड़ी है अटरा गंटी के बेटर लाइफ बोलता है बाई अल्मुष्ट चार चार दिन हो जाएगा आपको चार्ज करने के ज़रवत ने पड़ेगे अगर अगर मैक्सेफ से चार्ज करोगे तो दो थंडर बॉ जो आपका उभीजी जाता तो खाली आपको प्यास एक ही आयो बच्ता बाकि भाई जो 30W का चार्ज का मिला है काफी स्लो है मेरे पास नथिंग का 45W का PD चार्ज जाता है उससे काफी फास चार्ज जाता तो मैं वह यूज कर तो टेंचन नहीं है बाकि इसके अनर Bluetooth 5.0 दिया एक एक इस्टा डिस्टा यहां पर हो जाता है लेकिन अगर अगर इस प्रड़क की बात करू तो एक लाख बीस हजार रुपे का प्रड़क्त है अगर आप ऐसे इंसान हो जिसको बहुत जादा जरूरी है वीडियो एडिटिंग या बढ़े टास्क है तो आप 14 इंच प्रो अगर आपको नॉर्मल सिंगल 4K camera रहेगा या फिर 1080p में वीडियो एडिटिंग रही है multiple cameras वाली तो आप M1 वाला Macbook Air लो वो आपको लगभग लगभग 25-30 दर पसद से मिलेगा और इसके बराबर की पूरी performance निकाल करेगा बस यह है कि उसका पूराना डिजाइन है लेकिन काफी अच्छा डिजान है भाई यह चीज मैं बोलूंगा की इतना ही ताइस वीडियो में होप आपको पसंद आएगा इसका comparison अगर आपको M1 Macbook Air सच है तो में को definitely बताना बाकि इतना ही ताइस वीडियो में है I hope आपको वीडियो पसंद आएगी कुछ हैलफुल लगी होग लगे तो बाइक शलकर शेड अचर श्राइब कर तब एं थाइच वाच वाचव वाचिंस एसर गैस पाई